आज जब मैं न्यूज़पेपर पढ़ रहा था तो मेरी नज़र एक ऐसी फोटो पर पड़ी, एक, एक ऐसी पिक्चर पर पड़ी कि आप समझिए कि इसमें, इस व्यक्ति में कितनी एक तरह से इंसानियत है, मानवता है, कितना संवेदनशील है। और आप समझ सकते हैं कि अपने देश की जनता के लिए इस तरह का प्यार मुझे लगता है कि कम ही लोगों में देखने को मिलेगा आप लोगों को। और याद रखिए, कोई फोटो खिंचवाने के लिए स्टैंड नहीं है। इससे पहले भी इनकी मानवता की और इंसानियत की कई बार मिसाल पेश की जा चुकी है। और आप देखते होंगे कि ये हैं, आप दिखाई भी दे रहा होगा आपको फोटो में, ये घुटनों के बल जो बैठे हुए हैं, ये आपके फ्रांस के राष्ट्रपति साहब हैं। इनका नाम है emmanuel macron. आप समझ रहे हैं, ये फ्रांस वही है जिससे हम लोगों ने रफेल खरीदे हुए थे। और आप जान रहे हैं कि कोरोना महामारी में हमें ऑक्सीजन की बात हो या आप समझिए कि वेंटिलेटर की बात हो या इस तरह की कोई और मदद की बात हो, वो हमारी काफ़ी मदद भी कर रहा है। देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी, इसमें आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत, और इसमें आपके पड़ोसी हो गए ये श्रीलंका नीचे, और म्यांमार, नेपाल, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, ये भूटान, बांग्लादेश। इससे आप जाएंगे तो देखिए आप लोगों को यूरोप में देखने को मिलेगा फ्रांस, और इसकी राजधानी आप देखेंगे तो फ्रांस ये है। फ्रांस की क्रांति के बारे में भी आप लोगों ने काफ़ी सुना होगा, और हमें रफेल भी आपने देखा होगा कि हमने रफेल भी यहीं से खरीदे हुए थे। समझ रहे हैं आप लोग? तो इस पिक्चर को देखिए आप लोग कि मतलब इतना विनम्रशील और इतनी बड़ी एक तरह से आप समझ सकते हैं कि पर्सन हो, मतलब इतना बड़ा पद मिलने के बाद इस तरह की कोई भावनाएं अगर रखता है, जुड़ाव रखता है, तो एक बहुत बड़ी बात होती है। और फ्रांस के राष्ट्रपति, राष्ट्रपति emmanuel macron बैठे हुए हैं, जो धरती में आप लोगों को दिखाई भी दे रहे होंगे। और पेरिस के मिलन में स्थित स्कूल के दौरे पर पहुंचे और बच्चों से बातचीत कर उनका हौसला बढ़ाया। और तीन हफ्ते के आंशिक लॉकडाउन के बाद सोमवार को यहाँ नर्सरी, प्राइमरी और जूनियर हाई स्कूल खोले गए। और macron ने काफ़ी वक्त स्कूल में बिताया और स्टाफ से भी पढ़ाई और स्वास्थ्य संबंधी मामलों पर चर्चा की। और हमने आपने ये भी देखा है, कोरोना के समय भी देखा है, जब यहाँ चरम पर कोरोना था कि तब भी ये लोगों से मिल रहे थे, आम लोगों की तरह ये जीवन बिता रहे थे। आप समझ रहे हैं यार, ये कहीं भी, भी कहीं भी पहुंच जाते हैं। और आप इसीलिए कहता हूं कि आप लोग इंडेक्स उठा के देखिए, कोई भी रैंकिंग उठा के देखिए, फ्रांस लगभग आप लोगों को ऊपर देखने को मिलेगा।
और हमारी स्थिति क्या रहती है, नीचे से टॉप कर रहे होते हैं हम लोग। गरीबी के मामले में देख लीजिए, भुखमरी के मामले में देख लीजिए, शिक्षा के मामले में देख लीजिए, स्वास्थ्य व्यवस्था के मामले में देख लीजिए, आप लोग हर क्षेत्र में लगभग आप लोग देखने को मिल जाएगा आप लोगों को। ठीक है, तो आप समझ सकते हैं कि व्यक्ति में न- इंसानियत, मानवता, लोगों के प्रति एक तरह से लगाव किस तरह होना चाहिए। और मुझे लगता है कि तभी आप देश के जो भी जिम्मेदारियाँ मिलती हैं उनका निर्वहन कर पाते हैं, जब आप लोगों से जो जुड़ाव रख पाते हैं। हमारे देश में भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। आप लोग अटल जी की बात कर लीजिए, आप लोग लाल बहादुर शास्त्री की बात कर लीजिए, काफी अच्छे प्रधानमंत्री हमारे देश में भी दिए हुए हैं। और इस समय देखिए, ये बुरा हो सकता है कि कई लोगों को बुरा लगे, लेकिन इस समय जो दिल्ली सरकार, राज्य सरकार के मंत्री हों, विधायक हों, जिस तरह से लोगों के बीच जा रहे हैं, कोरोना मरीजों से मिल रहे हैं, उनकी मदद कर रहे हैं, जितनी भी उनकी तारीफ की जाए कम है। तो देखिए, हमारे आपकी आलोचना करने से या तारीफ करने से कुछ नहीं उखड़ता है, लेकिन आने वाला जब इतिहास लिखा जाएगा, देखिए हमारी आपकी ज़िंदगी तो आप हो सकता है कि आप 200 साल जी जाएँ और हो सकता है कि कल का दिन भी ना देख पाएँ, क्योंकि कोरोना ने हमारी औकात याद दिला दी कि हमारे बाल से भी कई गुना छोटा वायरस है, फिर भी हमारी औकात याद दिला दी कि हमारी क्या औकात है। तो आप समझिए कि मैं- मतलब आप सोचिए, हमारे कर्मों को ही याद रखा जाता है, हमारे कर्मों को ही एक तरह से इतिहास में एक तरह से मूल्यांकन किया जाएगा। इस समय जो भी घटनाएँ घट रही हैं, जो भी एक तरह से लोग मर रहे हैं, इतिहास आने वाले समय में इतिहास होगा, तब मूल्यांकन होगा कि कौन प्रधानमंत्री था उस समय और लोगों का क्या रवैया था, किसके नाम पर वोट देते थे। तो हमें भी गाली काफी पड़ेंगी, इसमें कोई शक नहीं है। हम लोगों पर हमारी आने वाली पीढ़ी जरूर गाली देगी कि हम लोगों ने अंधभक्ति में एक तरह से वोट देते थे, हम लोग जाति समुदाय के नाम पर वोट देते थे, और जब हमारे देश में कोरोना महामारी आई हुई थी तो हमारे प- जो भी नेता रहे हैं उनने क्या भूमिका निभाई, इस पर भी पूरा एक तरह से मूल्यांकन होगा। तो मुझे नहीं लगता है कि हमारे देश में इस तरह का कोई राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री से उम्मीद रख सकता है आज के समय में। आज के समय में आप देखिए कि विधायक और आपका सरपंच भी इस तरह की लोगों से नहीं मिलता है। अभी सरपंच के यहाँ जाइए आप लोग या विधायक के यहाँ, आप दूर खड़े रहेंगे, या फिर वो भी कहीं जाता है तो आपने देखा है कितना हाई फाई लेवल में जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि मतलब उसी का हम लोग परिणाम भुगत भी रहे हैं और भुगतते रहेंगे।
चलिए अच्छा है, करते रहिए, क्या फर्क पड़ता है नेताओं को। देखिए हमारे देश के कभी फर्क नहीं पड़ता है। अब देखिए यहाँ के प्रधान राष्ट्रपति साहब बच्चों की मतलब उनका एक तरह से आप जुनून बढ़ा रहे हैं, और हमारे वाले क्या कहते थे कि पहले आप लोग कठिन क्वेश्चंस पे क्वेश्चंस सॉल्व किया करिएगा। यानी कि आप समझिए कि मान लीजिए आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और कोई सवाल आप लोग कठिन पहले सॉल्व करिए। हमारे राष्ट्र प्रमुख कह लीजिए प्रधानमंत्री साहब का कहना ये था। तो आप खुद सोच लीजिए कि अगर आप कठिन सवाल करते हैं और उसी में लगे रहते हैं और उसका आंसर नहीं आ पाता पूरा, तो मुझे लगता है कि आपका पूरा टाइम इसी में लग जाएगा, फिर आप क्या कर पाएंगे। अक्सर मतलब शिक्षक यही सलाह देते हैं कि पहले जो आ रहे हैं सवाल उन्हें करिए, जो लास्ट में एक तरह से नहीं आ रहे हैं उन्हें लास्ट में दिमाग लगाइए जब आपके पास टाइम बचा हो। लेकिन मुझे लगता है कि देखिए आप 2014 के आसपास जब हमारे प्रधानमंत्री साहब मन की बात किया करते थे, तब उनकी मन की बातों में विजन हुआ करता था देश को आगे ले जाने के लिए। आप शिक्षा के बारे में बात कर लीजिए, लेकिन आजकल इस तरह की बातें करते हैं कि एक आप देखते हैं मजाक बन जाता है उनकी बातों का, और वो अपने यहाँ ही मजाक खुद उड़ाते हैं। आपने देखा है कि अभी अरविंद केजरीवाल को डांट रहे थे, प्रोटोकॉल की बात कर रहे थे। आपको खुद भी तो प्रोटोकॉल एक तरह से अपनाना चाहिए। आप उनकी धज्जियां उड़ा रहे हैं, अब दूसरे को प्रोटोकॉल समझा रहे हैं। और आपने ये भी देखा होगा कि प्रोटोकॉल क्या है का प्रोटोकॉल, इसमें कौन सा देश की आंतरिक या बाहरी सुरक्षा की कोई चिंता बढ़ी पड़ी हुई थी, हमारे आपके बारे में ही बात की जा रही थी। और आपने देखा है कि जो पीएम फंड बनाया गया उसमें काफ़ी किसी ने दस रुपये, किसी ने जितना जिसकी औकात थी और जिस हिसाब से क्षमता थी, सीधी सी बात। लेकिन जब आरटीआई डाली गई उसमें तो आपने देखा है कि उसमें सूचना देने से मना कर दिया गया, यानी कि हमका हमारा आपका पैसा, उसकी भी हमें जानकारी नहीं होनी चाहिए। खैर छोड़िए, आप लोग अपना काम करते रहिए। आप में से कई भक्त भी होंगे, कई दूसरी पार्टियों के भक्त होंगे, तो अपनी भक्ति निभाते रहिए और जनता का क्या मरते रहेगी और भी जन्म लेती रहेगी, आप पर क्या फ़र्क पड़ने वाला है। शायद उन परिवारों से पूछिए जिनका आप समझिए कि एक परिवार मेंबर जाता है, वो कमाने वाला जाता है, उन पर क्या बीतती है। वो कहावत अच्छी है कि जिसका दुख वही जानता है, बाकी दुनिया के लिए मजाक लगता है। तो कभी अपने आप को उनकी जगह रख के देखिए और देखिए क्या स्थिति बनती है। और मैं तो कहता हूं कि इस तरह के राष्ट्रपति हो प्रधानमंत्री हो हर देश को मिले।
तभी तो इस राफेल बना पाएंगे। हमारे देश में भी अगर शिक्षा व्यवस्था अच्छी होती, अच्छी पढ़ाई लिखाई होती, तो आज हम भी राफेल बनाकर दूसरे देशों को बेच रहे होते, हम लोग भी दूसरे देशों की मदद कर रहे होते इस समय, इस आपदा के समय अगर हम लोगों ने कुछ सीख ली होती। आज देखिए हम लोग दुनिया के सामने एक तरह से मदद के लिए खड़े हुए हैं और कितनी भयानक स्थिति बनी हुई है, आप लोग देख भी रहे हुए हैं। खैर लगे रहिए, अपना काम करते रहिए, जिस काम में खुशी भी मिलती हो आपको, ठीक है।